हाय गाइस, आप देख सकते हैं मेरे आंगन में चारों तरफ नीम के पत्ते फैले हुए हैं। ये ड्राई नीम लीव्स हैं। देखिए यहाँ मैंने अपना छोटा सा आंगन बनाया हुआ है और ये गार्डन है यहाँ पर मेरा, जिसमें मैं वेस्ट मटेरियल से गार्डनिंग करती हूँ। जो भी मेरे घर में वेस्ट मटेरियल होता है उसको मैं अपनी गार्डनिंग में यूज़ कर लेती हूँ फ्रेंड्स, चाहे वो कोल्ड ड्रिंक की बोटल्स हों, डब्बे हों। ये देखिए कुछ मैंने यहाँ पर सीडलिंग्स लगाए हुए हैं मार्गरेट डेजी की, और जो मैंने कटिंग्स ग्रो की थी कुछ दिनों पहले गुलाब की, तो गाइस मेरी वो कटिंग धीरे धीरे ग्रो हो रही है। आप देख सकते हैं उसमें नई नई लीव्स आने लगी हैं। और ये मार्गरेट डेजी की प्योत थी गाइस। तो अब ये देखिए कितने मेरे आंगन में नीम की सूखी पत्तियां हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये सूखी पत्तियां हैं और एकदम क्रश हो रही हैं कुछ इस तरीके से। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इन नीम्स की पत्तियों का, जो सूखी हुई पत्तियां हैं, इनका हम खाद कैसे बनाएं, कैसे हम leaf compost बनाएं, क्योंकि जो भी गार्डनिंग के शौकीन हैं वो सभी इसकी वैल्यू जानते हैं कि गार्डन में नीम leaf compost की क्या वैल्यू होती है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे आंगन में है ये नीम का पेड़, बेहद काफ़ी बड़ा तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन एवरेज है। एक ये है इधर दूसरी तरफ, और दोनों ही नीम की जो लीव्स हैं वो मेरे आंगन में गिरती रहती है। और वैसे भी आप जानते हैं अभी पतझड़ का मौसम है तो सारी नीम्स लीव्स होली से पहले सब गिर जाएंगी और मैं सारी ही नीम की पत्तियां इकट्ठी कर लूँगी, ठीक है। और इकट्ठी करने के बाद इनका जो है कंपोस्ट बन जाएगा, जो कि मैं गार्डनिंग में यूज करने वाली हूँ। इससे मुझे महंगे कंपोस्ट या महंगे फर्टिलाइज़र लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स। तो हम लगा लेते हैं झाड़ू, अपने गार्डन को साफ़ कर लेते हैं, अपने आंगन को। इस तरह से गाइस मैं अपने आंगन को साफ़ कर रही हूँ, सफाई भी हो जाएगी, एक पंथ दो काज हो जाएंगे मेरे, आंगन की सफाई भी हो जाएगी और सारी नीम की लीव्स कलेक्ट करके इनको मैं कंपोस्टिंग के लिए भी रेडी कर लूँगी फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं Adi Shree आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Aaru Angelvlogs में। फ्रेंड्स ये देखिए हम कुछ इस तरह से अपनी सारी नीम्स कलेक्ट कर लेते हैं। तो पहले मैं सारे में झाड़ू लगा लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे और दिखाती हूँ कितनी सारी नीम की लीव्स आज कलेक्ट हुई हैं। हमने अपनी सारी नीम लीव्स कलेक्ट कर ली, आप देख सकते हैं इकट्ठा कर लिए सारी। और ये देखिए कितना बड़ा ढेर हमारे सामने है। अब गाइस मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से हमें इनका कंपोस्ट बनाना है। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो कट्टे लिए हैं फ्रेंड्स। ये देखिए एक तो इधर है ये, इसमें मैंने पहले से ही नीम लीव्स इकट्ठा की हुई है, ये कल की इकट्ठा की थी मैंने। और आज की सबसे पहले हम सारी लीव्स इसी में कलेक्ट करेंगे और यदि कुछ बच जाती है तो उनको हम फिर से दूसरे देखते हैं, दूसरे ग्रो बैग में हमें वो कलेक्ट करनी होगी। ये देखिए दोनों बच्चे मस्ती भी कर रहे हैं इनमें एक साथ। ये आराध्या काफ़ी मस्ती कर रही है, कूद रही है इन पे। तो चलिए फ्रेंड्स हम सारी ही अपनी नीम एक साथ इसमें भर लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स।
हमने अपनी सारी नीम लीव्स अच्छी तरह से दबा दबा करके इसमें भर ली हैं और गाइज मेरी सारी ही नीम लीव्स एक ही ग्रो बैग में आ गई हैं। दूसरा मैंने यूज़ भी नहीं किया है, ना ही मुझे उसको यूज़ करने की रिक्वायर पड़ी है, क्योंकि जितनी भी नीम लीव्स थी वो सब मैंने एक ही में इस तरह से उसको अच्छे से प्रेस करके डाल दी है गाइस। अभी बस हमें क्या करना है, इसको एक जहाँ भी मेरे कंपोस्ट, मैंने कंपोस्ट यूनिट बोल दी मैं उसको एक कॉर्नर में, ये देखिए मैंने इसको इस तरह से रख दिया है। और गाइस इसके ऊपर मैंने रख दिए ईंटें ताकि वजन हो जाए और वे नीचे को सारे लीव्स दब जाए। उसके बाद हम इसको इस तरह से कर देंगे और इसके ऊपर भी कुछ ईंट रख देंगे। तो गाइज़ आज की वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो उसको लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching Aaru Angel vlogs. मिलते हैं आपसे फिर किसी नई वीडियो में किसी नई।